हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है एक मई 2019 और यह हमारी 142वीं क्लास है। ट्वेल्व इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम चाहती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर ज़रूर करेंगे। आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जिसका आंसर आप टिक करके दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, केंद्र सरकार ने गेहूं आयात शुल्क में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी की है? तो इसका सही ऑप्शन है चालीस प्रतिशत। केंद्र सरकार ने गेहूं आयात शुल्क में चालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी की है। गेहूं की अधिक उत्पादन के चलते सरकार ने गेहूं आयात शुल्क को तीस प्रतिशत से बढ़ाकर चालीस प्रतिशत कर दिया है। इस दर में वृद्धि होने से किसानों को काफ़ी लाभ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईएसएसएफ विश्व कप राइफल पिस्टल 2019 की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है पहला। आईएसएसएफ विश्व कप राइफल पिस्टल 2019 में भारत पहले स्थान पर रहा है। भारत लगातार दूसरी बार आईएसएसएफ विश्व कप में पहले स्थान पर रहा है। पिछला संस्करण दिल्ली में आयोजित हुआ था, इसमें भी भारत पहले स्थान पर था और इस बार भारत ने चार पदक जीते हैं, जिनमें तीन स्वर्ण पदक हैं और एक रजत पदक है। आईएसएसएफ के इस 2019 का वर्ल्ड कप का आयोजन चीन के बीजिंग में किया गया था। दोस्तों, अब बात आई है आईएसएसएफ की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। इसका full form international shooting sport federation होता है। इसकी स्थापना 1907 में की गई थी। हेडक्वार्टर मुनिच जर्मनी में है और प्रेसिडेंट है व्लादिमीर लिसिन। इसमें मेंबर देशों की संख्या है 150। तो दोस्तों, इतना आपको आईएसएसएफ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस आईआईटी ने भारत लिपि के लिए सरल ओसीआर सिस्टम विकसित किया है? तो इसका सही ऑप्शन है आईआईटी मद्रास। हाल ही में आईआईटी मद्रास ने भारत लिपि के लिए सरल ओसीआर सिस्टम लॉन्च किया है। ओसीआर सिस्टम के जरिए भारतीय स्क्रिप्ट में लिखे डॉक्यूमेंट को कंप्यूटर द्वारा पढ़ा जा सकता है। इस सिस्टम को ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन कहा जाता है। इसकी आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि यूरोपीय भाषा रोमन लिपि का उपयोग एक नॉर्मल लिपि के रूप में करती हैं। इससे वहाँ के देशों में संचार आसानी से होता है। इसी तरह भारत में भी अनेकों भाषाएं हैं और इनका कन्वर्सेशन करने के लिए एक नॉर्मल लिपि तैयार की गई है भारत में, जिसे ओसीआर सिस्टम कहा गया है और इसे आईआईटी मद्रास ने विकसित किया है। तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। Next question, politics of jugaad the coalition handbook, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही ऑप्शन है Saba Naqvi. Politics of jugaad the coalition handbook Saba Naqvi द्वारा लिखी गई है। दोस्तों, सबा नकवी एक पत्रकार हैं। इन्होंने 2019 में देश में गठबंधन की सरकार बनेगी इस बात पर प्रकाश डाला है। दोस्तों, आपको बता दें कुछ और इन्हें इन्होंने जो बुक लिखी है उनके बारे में। गुड फेथ इन्होंने 2012 में लिखी थी। कैपिटल कॉन्वेस्ट यह पुस्तक इन्होंने 2015 में लिखी थी। सेट्स ऑफ सेफ्रन यह पुस्तक इन्होंने 2018 में लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन वायुसेना के नए वॉइस चीफ नियुक्त किए गए हैं? जिसका सही ऑप्शन है राकेश कुमार भदौरिया। हाल ही में राकेश कुमार भदौरिया वायुसेना के नए वॉइस चीफ नियुक्त किए गए हैं। ये एक मई यानी आज के दिन से अपना कार्यभार संभालेंगे और ये अनिल खोसला की जगह नियुक्त हुए हैं। दोस्तों, आपको बता दें अनिल खोसला हाल ही में रिटायर होने वाले हैं। दोस्तों, वॉइस चीफ भारतीय वायुसेना का दूसरा सबसे बड़ा पद होता है, तो आपको इतना वायुसेना के पद के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है वायुसेना की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। भारतीय वायुसेना की स्थापना 4 अक्टूबर 1932 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। भारतीय वायुसेना की चीफ हैं वीरेंद्र सिंह धनोआ और भारतीय वायुसेना का मोटो है नभ स्पर्शम द्वीप्तम। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व नृत्य दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 29 अप्रैल। 29 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मनाया गया है, यानी इंटरनेशनल डांस डे 29 अप्रैल को मनाया गया है। इस दिवस का उद्देश्य डांस को इवेंट्स के जरिए बढ़ावा देना है। यह दिवस dance committee of international theatre institute द्वारा शुरू किया गया था। ये दिवस फ्रांस के डांसर जीन जॉर्जस के जन्म दिवस पर शुरू हुआ है। जीन आधुनिक बैले डांस के जनक हैं। तो दोस्तों, इतना आपको अंतर्राष्ट्रीय डांस दिवस के बारे में याद रखना है। Next question, current state of cyber crime 2019 के अनुसार सोशल फ्रॉड में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है तैंतालीस प्रतिशत। Current state of cyber crime 2019 में सोशल फ्रॉड में तैंतालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। दोस्तों, यह रिपोर्ट आरएसए सिक्योरिटी यानी अमेरिकी कंप्यूटर व नेटवर्क सिक्योरिटी ने जारी की है। फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, ट्विटर आदि पर धोखेबाजी बहुत बढ़ गई है। यहाँ से क्रेडिट कार्ड का pin number, ATM number, account आदि की जानकारी आसानी से प्राप्त हो जाती है और लोग ठगे जाते हैं। इस फ्रॉड को रोकने के लिए भारत ने national critical information infrastructure protection centre की स्थापना भी की है। तो आपको इस रिपोर्ट के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज 2019 किसे दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इन चारों को। हाल ही में इन चारों को गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज 2019 दिया गया है। Linda Garcia, Jacqueline Evans, Alberto Kunamel और अल्फ्रेड बाउंडवेल। दोस्तों, इनके अलावा एना कोलोविच लोलेस्का और वयार्जगल ओवांतो, इन्हें भी यह गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज 2019 दिया गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस प्राइज़ की, तो आपको बता दें इस प्राइज़ की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। स्थापना करता है रिचर्ड्स एंड रोडा गोल्डमैन। इसे ग्रीन नोबेल प्राइज़ के भी नाम से जाना जाता है। पर्यावरण कार्यकर्ताओं को सम्मानित किया जाता है इस पुरस्कार के द्वारा। तो आपको इस प्राइज़ के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मतदाता जागरूकता को लेकर रंगोली प्रतियोगिता कहाँ रखी गई है? तो इसका सही ऑप्शन है सतना। हाल ही में सतना में मतदाता जागरूकता को लेकर रंगोली प्रतियोगिता रखी गई है। दोस्तों, अब बात आई है सतना की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सतना के बारे में बता दें। सतना बघेलखंड क्षेत्र का अवयव है, चूना उद्योग और सीमेंट उद्योग के लिए विख्यात है। रीवा संभाग से अलग करके सतना जिला बनाया गया था। दोस्तों, भरतकूप, कामदगिरी पर्वत, हनुमान धारा, सीता रसोई, गुप्त गोदावरी, ये सभी पर्यटन स्थल हैं सतना में। चित्रकूट में, चित्रकूट भी सतना जिले में ही स्थित है। मैहर, जहाँ पर माँ शारदा का मंदिर है, यह भी सतना जिले में ही स्थित है। दोस्तों, मैहर को Madhya Pradesh सरकार द्वारा पवित्र नगर घोषित किया गया है। अलाउद्दीन खां संगीत अकेडमी भी मैहर सतना में ही स्थित है। दोस्तों, भरहुत में अशोक स्तूप की खोज अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में बच्चों के अधिकार के बारे में चाइल्ड लाइन द्वारा शिविर आयोजित किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है शहडोल। हाल ही में शहडोल में बच्चों के अधिकार के प्रति चाइल्ड लाइन द्वारा शिविर आयोजित किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें इस कार्यक्रम में बच्चों के गुड टच, बैड टच, बाल विवाह, बच्चों के अधिकार और उनकी सुरक्षा को लेकर जानकारी दी जाएगी।
दोस्तों, अब बात आई है शहडोल जिले की, तो आपको कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। यह दो शब्द सहस्त्र और डोल के सम्मिश्रण से इसका नाम शहडोल पड़ा है, जिसका अर्थ होता है हजारों तालाब। दोस्तों, खनिज संपदा में संपन्न है और कोयले के भरपूर भंडारण है। सोहागपुर में एशिया की सबसे बड़ी कोयला भंडारण है। Madhya Pradesh का एकमात्र जिला जहां यूरेनियम प्राप्त होता है। दोस्तों, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान और अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र यह शहडोल में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको शहडोल जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh में कहाँ तीसरी रेलवे लाइन की टेस्टिंग की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में तीसरी रेलवे लाइन की टेस्टिंग की गई है। दोस्तों, आपको बता दें, कटनी से बीना स्टेशन के बीच थर्ड लाइन बिछाई जानी है, जिसका कुछ भाग यानी सागर से नरयावली के बीच कार्य पूरा हो चुका है। इसी ट्रैक पर 110 किलोमीटर की स्पीड से टेस्टिंग की गई है, जो सफल रही है। अब बात आई है दोस्तों सागर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सागर जिले के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की प्रथम विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय यह सागर में ही स्थापित की गई थी। दोस्तों, पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज Madhya Pradesh का दूसरा सागर में ही स्थित है। फॉरेंसिक साइंस लैब यह भी सागर में ही बनाई गई है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य भी सागर में ही स्थित है। दोस्तों, एरण में सती का प्रथम लिखित साक्ष्य प्राप्त होता है। आपको बता दें, सागर में ही पद्माकर समारोह भी मनाया जाता है। स्टेनलेस स्टील कारखाना भी सागर में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में पहली बार किस राज्य में गौ अभ्यारण्य स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में विश्व में पहली बार गौ अभ्यारण्य स्थापित किया गया है। यह अभ्यारण्य आगर मालवा जिले के सुसनेर क्षेत्र में बनाया गया है। इसे 1340 एकड़ भूमि आरक्षित की गई है। दोस्तों, यहाँ से बायोगैस, दुग्ध उत्पादन, गौमूत्र से दवाएं बनाना, ये उद्योग भी चलाए जाते हैं। अब ये अभ्यारण्य Madhya Pradesh में स्थापित किया गया है, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है Madhya Pradesh को दर्शाती है। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों, इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।